two electric bulbs mark 25 watt 220 volt and 100 watt 220 volt are connected in series to a 440 volt supply which of the bulbs will fuse तो देखो यहां पर डाइग्राम बना लेता हूं मैं कि दो बल्ब है यहां पर यह वाला एक बल्ब है और यहां पर एक बल्ब है तो बल्ब नमबर वन, बल्ब नमबर टू दोनों का रेटिंग दिया है दोनों को हम लोगों ने connect किया कहां पर 440 volt के across अभी इसी को नाम लोग equivalent register के form में diagram बनाएंगे बल्ब को replace करेंगे register के साथ let's say इसका resistance है R1, इसका register है R2 और यह कितना दिया है 440 volt हमें पताएगी जो resistance का formula होता है वो क्या होता है in terms of power R is equal to V square by P अभी यहां पर bulb number 1 के लिए देखो voltage कितना दिया है उसने 25 नहीं 220 तो यह 220 का square divided by 25 and R2 जो है R2 के लिए 220 का square divided by कितना है power is 100 watt इसको ऐसे रहने तो solve मत करना तो दोनों resistance आ गए तो यहां पर देखो दोनों register क्या है series में है तो अभी हम लोग क्या कर सकते हैं यहां पर current find कर सकते हैं तो current find करेंगे तो क्या आएगा देखो I is equal to V by R 440 divided by यह क्या होगा R1 plus R2 आजाएगा अच्छे solve करना ही पड़ेगा के इसे R1 R2 को चलो solve कर लेते हैं यह क्या है 220 का square कितना आ जाता है 484 के बाद 2 0 तो 484 के बाद 2 0 divided by 25 तो divide by 25 करोगे तो यह आ जाता है 1936 ohm and यह कितना होगा 484 और यह 2 0 तो cancel होगे तो 484 ohm तो R1 R2 आ गए यहां पर तो इसको हम लोग लिख सकते है 440 divided by 1936 plus 484 1936 plus 484 480 divided by this is equal to तो यह current आ जाता है 0.2 ampere approximately तो यह current आ गया अभी हम लोग निकालेंगे power across each bulb और each resistor तो power across first bulb क्या आएगा देखो I square R1 तो यह है 0.2 का square into R1 कितना है आपके पास 1936 1936 into 0.2 का square यह करोगे तो यह लगबग आ जाता है 77.44 वैट and power P2 रेखो क्या आ जाएगा 0.2 का square into R2 कह है 484 तो 484 into 0.2 का square मतलब यह आ जाता है 19.36 वैट तो यहाँ पर देखो आपके पास दोनों power आ गए 77 एं एक का है 19 है अप्रोक्स तो उसने दिया के rating first bulb का power rating है 25 second bulb का power rating है 100 बट जब हम लोग ने solve किया first bulb का power first bulb के across power कितना मिला है 77 second bulb के across कितना मिला है 19.36 अभी first bulb का maximum power handling capacity कितना है 25 बट उसके across जा रहे 77 मतलब वो क्या हो जाएगा fuse हो जाएगा तो कुन सा bulb fuse होगा तो 100 Watt वाला B1 नहीं 100 Watt वाला नहीं 25 Watt वाला वाला वाल fuse होगा तो option B is a correct one right होगा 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 ह